दोस्तों कोमोडो ड्रैगन कोई साधारन छिपकली नहीं ये दुनिया की सबसे विसालकाई बेहत ताकतवर और गिनी चुनी जहरीली छिपकलीों में से एक है ये दमदार सिकारी सिकार करने के लिए अपने सूंगने की सक्ती पर जादातर निरफर होता है ये एक जगह पर बड़े धैरे से कई घंटों तक अपने सिकार का इंतजार करता है और जैसे ही सिकार इसके रेंज में आता है ये अपने बड़े बड़े और धारदार दातों से उस पर हमला करतेता है तो चलिए आपको दिखाते हैं इस खुंखार सिकारी के कुछ सबसे खतरनाक हमले कुमोडो अटैक्स बोफैलो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं भैंस बेफिकर होकर पानी में बैठी थी तब ही कुमोडो ड्रेगन पीछे से आता है लेकिन भैंस ने उसे देख लिया है और कुमोडो जैसे ही जपड़ता है वह खड़ी हो गई और बच गई वह दोबारा कोसिस करता है और इस बार हमला सामने से होता है पर भैंस ने उसे देख लिया है फिर से वह साधानी से बच जाती है पर अब कुमोडो भी जान गया है कि हमला कहां करना चाहिए उसका तीसरा हमला बेहत घातक और सटीक था भैस के जखमों से निकलता हुआ कोन आसपास अन्य कुमोडो ड्रैगन्स को उसकी तरफ आकरसित कर रहा है कुमोडो के काटने से बैक्टीरिया और जहर का मिक्षर सिकार के सरीर में चला जाता है और जखमों को सूखने नहीं देता जिसकी वज़ा से भैस कमजोर पड़ जाती है और उसकी मौत हो जाती है फिर धेर सारे कुमोडो उसे खा कर अपना पेट भरते हैं जब ये कुमखार सिकारी अपने सिकार का चुनाव कर लेता है तो जमीन से लेकर समंदर तक कोई भी अस्थान इससे सुरच्छित नहीं जैसा कि आप इस क्लिप में देख सकते हैं एक हिरंड जिसे कुमोडो ने जमीन पर घायल कर दिया है समंदर की सरन लेता है तब ही दो कुमोडो ड्रैगन पानी में उसके आसपास मड़ाने लगते हैं फिर कुछ और भी आ जाते हैं और हिरंड को समंदर के तट पर खीच ले आते हैं और फिर मिलकर उसकी दावत उड़ाने लगते हैं दोस्तों अभी तक आपने देखा कि कुमोडो जमीन पर मौजूद जानवरों का सिगार करने में जरा भी देर नहीं लगाता पर क्या कुमोडो उचल कूट करने वाले और पेड़ों पर चढ़ने में माहिर बंदर जैसे एनिमल का सिगार कर पाएगा कुमोडो अटैक्स मंकी एक बंदर लोहे की बनी हुई फेंस पर बैठा हुआ है और जैसे ही फेंस से बंदर की पकट धीली हुई कुमोडो ने उसे नीचे खीच लिया और अपने मजबूत जबडों में उसे दबोच लिया तब ही बंदर को खाने कुछ और कुमोडोस भी आ जाते हैं और कुछ ही पलों में उसे सफाचट कर जाते हैं कुमोडो अटेक्स गोट कुमोडो ने बकरी को दोडा लिया है और कुछ ही पल में उसका रास्ता रोक कर उस पर अपनी दमदार पोंच से हमला करता है और बकरी को गिरा देता है पर बकरी जल्दी से उठकर वहां से भाग जाती है लेकिन कुमोडो ड्रैगन भी उसका पीछा नहीं छोड़ता और बकरी को घेर कर उसे काटना सुरू कर देता है लेकिन बकरी भी कुछ कम नहीं वह कुमोडो पर पलट वार करती है जो कुमोडो को ब्याकुल कर देता है आखरी में कुमोडो ने अपनी पूँच से बकरी पर घातक हमला कर दिया जिससे तुरंत बकरी की मौत हो जाती है और फिर कुमोडो उसे सीधा निगल जाता है ये अपने जबडे और गले की खास मांस पेसियों से मांस के काफी बड़े टुकडे को आसानी से निगल सकता है कुमोडो अटैक्स रूस्टर कुमोडो ड्रैगन मुर्गे को खाने के लिए उसकी तरफ बढ़ता है और कुछ ही पल में मुर्गे को मुह में दबोच कर उसे हावा में जटक देता है और फिर मुर्गे को ढूंट कर उसका दावत उड़ाने लगता है